नमस्कार defence एस्पिरेंट्स। वैसे तो करियर बनाने के लिए कोई फिक्स समय नहीं होता, लेकिन जैसे ही एग्जाम्स खत्म हो जाते हैं और जैसे ही रिजल्ट्स आ जाते हैं तब एक अलग तरीके का प्रेशर हो जाता है। प्रेशर करियर बनाने का, प्रेशर अब जिंदगी में आगे क्या करें इसका। defence एस्पिरेंट्स, ज़्यादातर सारे boards, UP board, Bihar board, MP board, CBSE and ISC, सारे के सारे बोर्ड्स खत्म हो गए हैं। यहां तक कि कल Bihar Board का रिजल्ट भी आ गया है। तो भाई अब क्या करें defence एस्पिरेंट्स, ये एक सवाल हर बच्चे के जहन में घूम रहा है। आप में से कुछ लोग नेशनल defence एकेडमी की तरफ रुझान रख रहे होंगे। You you must be inclined towards joining National Defence Academy. अब राष्ट्रीय रक्षा अकादमी ज्वाइन करने वाले ऐसे बच्चे कुछ पूरे भारत में चार लाख हैं। जी हाँ, चार लाख ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो नेशनल defence एकेडमी का फॉर्म हर छह महीने में भर रहे हैं। ये चार लाख वो बच्चे हैं जो ट्वेल्थ पास कर चुके हैं या ट्वेल्थ में हैं। इस चार लाख में से मात्र चार सौ बच्चे यानी कि zero point one percent बच्चे नेशनल defence एकेडमी पहुंचेंगे। ये वो संस्था है जिसमें किसी प्रकार का कोई रिजर्वेशन, कोई कोटा, कोई उच्च जाति, कोई नीच जाति, कोई जुगाड़, कुछ नहीं चलता। तो क्या है ऐसा कि चार लाख में से सिर्फ चार सौ ही पहुंच पा रहे हैं? क्या ये चार सौ बच्चे बहुत मेरिटोरियस हैं, नब्बे परसेंट, पंचानवे परसेंट, सौ परसेंट वाले हैं, या ये एक एवरेज स्टूडेंट्स हैं? defence एस्पिरेंट्स, एक स्टडी की गई थी और देखा यह गया था कि नेशनल defence एकेडमी में पहुंचने वाले जो कैडेट्स हैं उन्होंने अपने एकेडमिक्स में टेंथ और ट्वेल्थ में साठ, सत्तर या पिछहत्तर परसेंट ज़्यादातर बच्चे लाए हैं। यानी कि एक चीज़ तो तय हो गई कि नब्बे परसेंट डिसाइड नहीं करेगा कि आप nda पहुंचेंगे या नहीं। तो क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं? पहले स्टेप की बात करते हैं, नेशनल defence एकेडमी के रिटन इम्तिहान की बात करते हैं, क्योंकि nda तक पहुंचने के लिए तीन अलग-अलग स्टेप्स हैं, रिटन, इंटरव्यू और मेडिकल। समझते हैं कि रिटन में कितने बच्चे फॉर्म भरते हैं। आपने फॉर्म भरा तो आपका चार महीने बाद रिटन पेपर हो गया, या अप्रैल में या सितंबर में। defence एस्पिरेंट्स, चार लाख बच्चे जो फॉर्म भर रहे हैं उसमें से दस हजार बच्चे रिटन क्वालिफाई कर रहे हैं, मात्र दस हजार बच्चे। अब सवाल ये उठता है कि वो कहां गलती कर रहे हैं। वो गलती कर रहे हैं, पहला, गलत डायरेक्शन में काम कर रहे हैं।
उनको नहीं पता कि किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना है, किस पे कम फोकस करना है। मैथ्स कर रहे हैं तो सिर्फ मैथ्स कर रहे हैं, इंग्लिश कर रहे हैं तो सिर्फ इंग्लिश कर रहे हैं, तो डायरेक्शन गलत है। वो उस काम ज़रूर कर रहे हैं लेकिन फ्रूटफुल नहीं है। एक होता है वर्किंग हार्ड और एक होता है working smart. National defence academy में दोनों चाहिए, hard work and smart work. एक लेवल ऑफ गलती रियलाइज हो रही है जहां शॉर्टकट ट्रिक्स नहीं यूज हो रही हैं, लंबे लंबे मेथड से पेपर सॉल्व करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, उससे टाइम वेस्ट हो रहा है, टाइम मैनेजमेंट नहीं है। और इन सारी चीजों की रूट प्रॉब्लम है प्रॉपर गाइडेंस ना होना। ये पांच ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से चार लाख में से तीन लाख नब्बे हजार बच्चे रिटन फेल हो जाते हैं। defence एस्पिरेंट्स जब मात्र दस हजार बच्चे रह जाते हैं जो रिटन क्वालिफाई करते हैं, वो इसलिए क्वालिफाई करते हैं क्योंकि उन्होंने अपने ऊपर होमवर्क किया है, उन्होंने सही गाइडेंस ली है। आज दस हजार बच्चा रिटन इसलिए क्वालिफाई कर रहा है क्योंकि वो ट्रेंड जा रहा है, वो होमवर्क करके जा रहा है, वो एजुकेशन लेके जा रहा है, वो प्रॉपर गाइडेंस लेके जा रहा है। 2003 में जब लोग nda को नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बोलते थे, तब trishul defence academy NDA की कोचिंग कराता था। सन 2003 से late wing commander Anoop Mehrotra ji, जो खुद एक्स nda सिक्सटीएथ कोर्स के थे, उन्होंने trishul defence academy की स्थापना की थी, सिर्फ एक एम से कि यहां से बच्चे nda पहुंचे। हमारा विजन है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे नेशनल defence एकेडमी पहुंचे। इसके लिए शुरू से हमने प्लानर बेस्ड पढ़ाई कराई। प्लानर मतलब अगर मैथ्स में कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ाना है तो पांच लेक्चर कॉम्प्लेक्स नंबर को देने हैं, पांच में से छठा नहीं देना। क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर से इतने सवाल ही nda में आएंगे। तो प्लानर बेस्ड पढ़ाई बहुत मैटर करती है defence एस्पिरेंट्स, जो trishul defence academy के ब्रांचेस में फॉलो होता है। 18 साल से इलाहाबाद ब्रांच के एजुकेटर्स नहीं बदले, वही आरा के नवनीत सर, इंग्लिश के बीएल यादव सर, जीके के दीपक पांडे सर, मैथ्स के सिंह सर, 18 साल हो गए defence एस्पिरेंट्स, 18 साल से ये फैकल्टी नहीं बदली। जितनी पुरानी फैकल्टी है उतनी ज्यादा शॉर्टकट ट्रिक्स पढ़ा रही है, उतने ज्यादा तजुर्बेदार है, उतने ज्यादा उनके बाल पक गए, उनको पता है कि किस चैप्टर से क्या आ रहा है। No doubt UPSC unpredictable organisation है, कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन इसके बावजूद ये ट्राइड एजुकेटर्स हैं, टेस्टेड एजुकेटर्स हैं जो रिजल्ट्स दे रहे हैं। स्टडी मटेरियल के लिए प्रॉपर टीडीए पब्लिकेशंस की बुक्स यूज हो रही हैं, जिससे बच्चे को सही स्टडी मटेरियल मिले।
defence एस्पिरेंट्स, हमारे यहाँ टारगेट बैचेस, हमारे छः महीने के बैचेस में फिक्स समय है, उस समय में फिक्स चीज़ें पढ़नी है, ज़्यादा पढ़ के टाइम वेस्ट नहीं कराना है। इसके लिए स्टडी मटेरियल कंसाइज्ड है, बहुत मोटी मोटी बुक्स सेल्स के लिए जरूरी हैं, पर्याप्त बुक चाहिए रिजल्ट देने के लिए जो trishul defence academy की टीडीए पब्लिकेशंस देता है। बात करें अगर बैचेस की तो छोटे बैचेस हैं, स्मॉल बैचेस हैं। हमारे जो क्लासेस हैं वो बहुत बड़े बड़े हमने क्लासेस नहीं बनाए, हमने इतने क्लासेस बनाए कि 40 से 45 बच्चे अकोमोडेट हो सकें, ताकि टीचर टू स्टूडेंट रेशियो छोटा रहे। जितना छोटा रहेगा उतना टीचर्स प्रॉपर अटेंशन देंगे। टीचर्स ट्रिक बेस्ड पढ़ाई करा रहे हैं, टीचर्स पहले दिन से पर्सनैलिटी पे काम कर रहे हैं। हम पहले दिन से स्पोकन इंग्लिश, क्यों? क्योंकि अल्टीमेट अल्टीमेट उपदेश है नेशनल defence एकेडमी पहुंचना, इसलिए पहले दिन से स्पोकन इंग्लिश के क्लासेस होते हैं। क्योंकि हमारे बच्चे बाहर के आ रहे हैं तो हमने अपने हॉस्टल्स दे रखे हैं जहां पे शाम को भी पढ़ाई होती है, जहां पे ग्रुप स्टडीज होती हैं। ओवरऑल सारी की सारी classes are guided under defence officers. जी हाँ, trishul defence academy के आज इस प्लेटफॉर्म पे ऑफलाइन क्लासेस में colonel Pankaj Mehrotra, colonel Soumitra Dutt sir, colonel A S Rawat, colonel Seth, ये चार ऐसे ऑफिसर्स हैं जो खुद एक्स एनडीएज हैं, इन्हीं के गाइडेंस में क्लासेस चलते हैं। अब बात करते हैं एसएसबी की। चार लाख में से दस हजार बच्चों ने रिटन क्वालिफाई किया, लेकिन दस हजार में से मात्र चार सौ नेशनल defence एकेडमी पहुंचे। वहां क्या गलती हो गई? वहां गलती हुई पहली इंग्लिश की। जी हाँ, सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड अगर निकालना है तो इंग्लिश ठीक करनी है। बहुत सारे एजुकेटर्स, बहुत सारे टीचर्स ये बोलते हैं कि हिंदी में बोलोगे तो काम चल जाएगा। नहीं, defence एस्पिरेंट्स, ये सच है कि English is must for SSB interviews. इसके साथ साथ कैंडिडेट्स जो रिटन क्वालिफाई कर लेते हैं, अक्सर उन्होंने पूरी एनर्जी रिटन में लगा ली होती है, तो एसएसबी इंटरव्यूज के लिए वो कॉन्फिडेंट नहीं होते, वो जो है वो नहीं दिखाते, वो कुछ और दिखाना चाहते हैं। उनके अंदर बेसिक रीजनिंग स्किल्स नहीं होती। कभी कैंडिडेट्स के पास जीटीओ का तजुर्बा नहीं होता कि क्या है group testing obstacles. Candidates trained assessors के अंडर एसएसबी की तैयारी नहीं करते। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे कुछ कुछ यंगस्टर्स जो पहले ही एसएसबी दे के आ चुके हैं उनसे पढ़ लेते हैं। अब इन सब में क्या होता है, इन सब में रिटर्न तो क्वालिफाई हो जाता है यार, लेकिन एसएसबी रह जाता है। इसलिए trishul defence academy शुरू से ही सबसे पहले 2003 में late wing commander Anoop Mehrotra ji, क्योंकि खुद airforce selection board Banaras and Mysore से जीटीओ थे, तो उन्हीं के गाइडेंस में एसएसबी चलती थी। 2021 में उनके डिमाइस के बाद कर्नल पंकज मेहरोत्रा, जो खुद आर्मी बोर्ड के डिप्टी प्रेसिडेंट थे, जो खुद इलाहाबाद बोर्ड, भोपाल बोर्ड के डिप्टी प्रेसिडेंट थे, उनके गाइडेंस में क्लासेस चलते हैं। जो फौज में एक्स इंटरव्यूइंग ऑफिसर रह चुके हैं, जिन्होंने आप जैसे सत्तर हजार कैंडिडेट्स का इंटरव्यू लिया है। सत्तर हजार defence एस्पिरेंट्स बहुत बड़ा नंबर होता है ये। कर्नल सौमित्रो दत्त, जो खुद आर्मी सिलेक्शन बोर्ड कपूरथला में जीटीओ ऑफिसर थे, उनके गाइडेंस में जीटीओ क्लासेस में चलते हैं। पूरा जीटीओ ग्राउंड है आपके लिए, ताकि आपको रियल टाइम एक्सपीरियंस हो, आपको एक एक्सपोजर मिले कि कैसा होता है यार जीटीओ ग्राउंड। जीटीओ ग्राउंड सिर्फ फिजिकल के लिए नहीं बना है, जीटीओ ग्राउंड ग्रुप टास्क के लिए बना है। और ये डाउट्स क्लियर करते हैं हम लोग, हमारे assessors real time GTO ground के साथ। पहले दिन से लेक्चरेट्स, ग्रुप डिस्कशंस पे काम करते हैं ताकि बंदे के अंदर कॉन्फिडेंस आए, वो इंग्लिश से ना डरे। यहां तक कि रहने के लिए कर्नल पंकज सर की खुद की एसएसबी डॉर्मेट्री है, जहां पे बच्चे शाम को प्रैक्टिस कर सकते हैं, जहां पे बच्चे शाम को ग्रुप डिस्कशंस कर सकते हैं, लेक्चरेट्स कर सकते हैं। रोजाना रीजनिंग के पेपर्स लगाते हैं ताकि उनके अंदर रीजनिंग स्किल्स डेवलप हो। defence एस्पिरेंट्स, आज 20 सालों में 600 से ज्यादा अधिकारी नेशनल defence एकेडमी से पास आउट हो चुके हैं, trishul defence academy से। हमारे पढ़ाए हुए छात्र आज आर्मी में लेफ्टिनेंट कर्नल, कर्नल रैंक्स तक पहुंच गए, airforce में wing commander, group captain rank तक पहुंच गए। उसका रीजन है स्टेप बाय स्टेप पढ़ाई कराना, उसका रीजन है प्रॉपर गाइडेंस कराना, उसका रीजन है रिटन, इंटरव्यू और मेडिकल की गाइडेंस देना। जी हाँ, मेडिकल गाइडेंस भी हमारे यहाँ होती है, जहां दांतों का पूरा का पूरा चेकअप, आंखों का पूरा का पूरा checkup and general body checkup होता है। defence एस्पिरेंट्स, आज trishul defence academy written, interview और मेडिकल की कंप्लीट तैयारी कराती है, क्योंकि हमारा उद्देश्य विंग कमांडर अनूप मेहरोत्रा जी का सपना पूरा करना है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को nda तक पहुंचाना है। बोर्ड एग्जाम्स खत्म हो गए यार, अब समय है nda की तैयारी चालू करने का, अब समय है कुछ कर दिखाने का, अब समय है देश सेवा करने का। हर बैच में नेशनल defence एकेडमी के त्रिशूल से पढ़े हुए छात्र हैं।
हमारी खुद की सिलेक्शन ट्रीज हैं जो आप ऊपर फ्रेम में देख रहे हैं, एक दो सिलेक्शन नहीं, पूरे के पूरे बाहर है सिलेक्शंस की। जब वो कर सकते हैं तो आप भी। आज ये कहना बहुत गलत होगा कि स्टेट बोर्ड का बच्चा, यूपी बोर्ड का बच्चा, Bihar Board का बच्चा, एमपी बोर्ड का बच्चा, राजस्थान बोर्ड का बच्चा, झारखंड बोर्ड का बच्चा, उत्तराखंड बोर्ड का बच्चा nda नहीं जाता। वो ही जाते हैं और बहुत तादाद में जाते हैं, क्योंकि उनके अंदर जिद है, उनके अंदर लक्ष्य है। आज हर बोर्ड का बच्चा, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे वो आईएससी बोर्ड हो, Bihar Board हो, यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, उत्तराखंड बोर्ड हो, सब नेशनल defence academy जा रहे हैं, trishul defence academy से जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे पहले दिन से वो माहौल मिलता है, यहाँ पे पहले दिन से बाइलिंगुअल क्लासेस मिलते हैं, यहाँ पे पहले दिन से फौजी अफसरों के गाइडेंस में आप रहते हो, आप उठना बैठना चलना सीखते हो, यहाँ तक कि संडेज को फिजिकल भी कराते हैं, इसलिए नहीं कि रगड़ना है आपको, पर इसलिए कि आप फिट रहो, आप खुश रहो। defence एस्पिरेंट्स, अब समय है संघर्ष का। आज संघर्ष करेंगे तो कल जाके आपका भविष्य सिक्योर्ड होगा। आज घर से निकलिए, trishul defence academy आइए और nda की तैयारी स्टार्ट करिए। किसी प्रकार के कोई डाउट्स के लिए feel free to WhatsApp me, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मेरे से बात भी कर सकते हैं नीचे लिखे हुए नंबर पे। Thank you, जय हिंद।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले defence exam के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें trishul defence academy.